अश्रावनीकुमेवीबन आज की इस वीटियो के दर हम बात करेंगे लिए यूटियाई के ओपर यूरीलरी ट्रैक्ट इंफेक्शन के ओपर क्या कभी आगों के सब ऐसा हुआ है कि आपको पिशाब के अंदर खून आए पिशाब के अंदर पसा नशुन हो जाए पिशाब कर तो बार पर आएं और जो हैं कम आए ततरों की सुरत में अगर आपको रिस्तानें ही सिंप्शन की इस तो क्या मतलब है आपको यूटियाई है यूरीनरी ट्रैक्ट इंफेक्शन है यूटियाइ का मतलब कि होता है कि आपको आपका जो पिशाब कर जो सिस्टम है जो हमारा युरींडि जिस्टहम है है दो के इसके इंदर इन्फेक्शन हो गए इसके अबयु गला केँगे कि किंटनी से जो नाली बीटर है was bu रीटर के तरूप का ने करना जाता है उसके बाद हमारे पास सब्लेडर से लेकर और नीचे जो है आपके बाहर जान से आप एक्स कर खड़ियक को मेल्स का और फीमेल स्कॉछ अपर के अंदर और अब पर के अंदर और लेडर और उरेटरर और पर इसके बाद हमारे पास को इंजक्टेरिया उत्यार होते हैं और वह हैंक अब यहां पर क्या होता है बेक्टेरियों इंट्रियों की नदीति हैं उनकर सीवपटेरियों, उनकर सेलम करें वियूटेरियों का कि यो न दी शिस्टम के ऐनलो hy aquesta, एक यह बात करेंगे अब हमारे पास यह का यूज करना जो हमारे पास जो सबसे पर आया है तिके infected है या इसके लावा जो है sex इसके अंदर आज़ता है कि आप जाए safe sex के अंदर involved नहीं है या आप जो है इसके अंदर ये भी आ सकता है कि जो catheter होती है अगर उसकी जो है हमने safety measures लिए catheter को लगाते हुए है जो पिशार के लिए जो यूरीनरी catheter होता है अगर वो सही जिनके से नहीं लगा हो इसके अंदर infection था वो जो है जो है जो जो है जो गड़ेटर था वो हमारे पास अगर infected था इसके ओपर bacteria थे अगर वो जो है पूट के जाता है यूरीन इंदर यूरीन के लिए तो वो भी cath दरता है ब्लेडर का infection कास करता है कि वो इसके अंदर bacteria थे अब ब्लेडर ट्रांस्मिट हो दें आपकी यूरीन सिस्टम के अंदर है उसके बाद और हमारे पास ऑट को अरफ यह संक्रत आयता है कि आपकी जू है वो हाईजीन है ढही है वेजाप कर देते अब इसको चेंग में करें कई तार तक हमारे पास ट्रांसमृत देगा इसके लावा हमारे पास शुप हो सकता है कि अगर आपका बुच्छा है आपको नहीं पता तो उसके इभी आ सकते हैं तो आप इसके अंदर हम यह भी बात करें का आगर चलके, हमारे पास जो हमारे पास इसांदे ही उसको छो हमें अपने बचें को कैसे बताना है, एपने पास इसे तरीके से रखना है, कि हमारे बच्चें वो इस infection से बचे रहें और साथ साथ क्या है कि हम उन्हें के बच्छें को कोई इस तरह इस ताम तो नहीं कर रहा रहा हुआ यूजिलिए क्या होता है हमारा जो हमारे जो society है इसके ने जो बच्चों के अंदर जो अगर UTI मिले और कोई cause ना मिल रही हो तो पीछे जो cause होती है वो होती है offender ठीक है बच्चा sexually abuse हो रहा होता है पर हमें पता नहीं जलता और इस तरह से इंफेक्शन होता है वो बढ़ जलता है अब यह थे हमारे पास इसके risk factors हमने अलावा को discuss किया हमें causes को discuss किया risk factors को discuss किया अब हम यहां बात करेंगे अगर infection हो गया है तो अगर हम इसको diagnose करना चाते हैं सबसे पहलो तो हम जो है presentation को देखेंगे clinical symptoms को देखेंगे उससे में पता चाल जाएगा जो बच्चा है जो औरत है जो खवतीन है या मर्द है उसको जो है हमार यृण की investigation करवा देंगे अब यृण की investigation के अंदर हम यह करते हैं कि आपको पेशन्ट के जो है उरीन ले जाता है अब हमार पस जूरीन है इसकी investigation होती है इसका जो है यृण कल्चर होता है और बैक्टेरिया की जो quantity है उसको देखा जाता है अगर वो 100,000 से जादा है तो इसका मतलब यह है कि पेशन्ट को यूट की आई है अब इसके बाद हम यह जेख लेते हैं कि जो दीकर हमारे पास और किड्ली स्टोन के लिए किड्ली स्टोन को देखने के लिए हम X-ray करवा लेंगे CT scan करवा लेंगे यह करवा ले जाता है अगर वहां पर आपका जो आउट फलो है जो आउट फलो है इसके अगर अगर कोई जो हमरे पास ब्लोके जा आ रहा है हमारे पास डिजीज हाँ और चांस़ी को होती है नियाे नियां चांसीज होने की उरेटरियू हमारे पास उसका साइज वह कम है इन थारी जो सेक्षिय उन पीन्फेक्ष trynaडियु एकन ड्सकिन ह्otn कि अब इसके अंडर हमारे पास यह के पेशंट जो है हॉस्पिटिरालाज़ेशन नरो उसको लगा उसके अदर लगा उसके अंडर जो है मेल धिये जो है और दीजिगे पेशने के छिभने को गुंसा है इंशाएलला in next video we will talk about the treatment of UTI next video के अदर हम इंशाएलला urine retract infection का विशाब में पस आने का विशाब में smell का और अगर bubbles है treatment plan देखेंगे thank you so much अगर आप लोगों ने हमारा चनल चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो चैनल सबस्क्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर लें और शेयर कर लें